नमस्ते दोस्तों, Building construction jitendra Sharma में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में आपको एक terrace की डिज़ाइन बताऊंगा जो कि आपकी ओपन छत रहती है घर के ऊपर में, तो आप किस तरह उसको मैनेज कर सकते हैं। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, एक साइड में पेड़ पौधे लगा रखे हैं इसमें, और आप फूल लगा सकते हैं, कुछ भी पौधे लगा सकते हैं आप गमले टाइप बना के। इसमें देखिए पानी के लिए पाइपलाइन भी बिछाई हुई है ताकि आपको बार बार पानी पौधों को देना ना पड़े। खाली एक एक बार चालू किया पानी तो ये इस पूरे में पानी की सप्लाई इसमें हो जाएगी। तो एक आप आइडिया ले सकते हैं कि आप अगर आपके घर पे ऊपर छत है, छत के ऊपर आप क्या क्या डिज़ाइन कर सकते हैं। एक काउंटर भी देख सकते हैं आप सामने, अगर कभी यहाँ बैठ गए। और यहाँ देखिए अगर बारिश भी आ गई तो भी पानी नहीं आएगा। और ये ग्लास जो देख रहे हैं, ग्लास खाली आपकी रोशनी कम ना पड़े इसके लिए ये ग्लास लगाए हुए हैं। और एक साइड सीटिंग, एक साइड ये काउंटर टॉप। ये देखिए ये कुछ अरवी के पत अरवी के पौधे भी लगा रखे हैं। छोटे छोटे प्लांट ही लगाना, ज़्यादा अगर बड़े हेवी आप पौधे लगाएंगे तो वो आपकी गमले को या छत को क्रैक कर सकते हैं। तो इसलिए जो छोटे हों, फूल हो, वही पौधे आप लगाएं। और फ्लोरिंग में आप जो देख रहे हैं एक बाई एक की टेराकोटा टाइल्स लगाई हुई है। और ये साइड में आप देख सकते हैं ये प्लांट लगा रखे हैं। आपकी इच्छा हो वो प्लांट आप लगा सकते हैं। और एक आप आइडिया ले सकते हैं कि हम अगर खुली छत है आपकी terrace, तो वहाँ पे आप किस तरह से आप प्लान कर सकते हैं कि आपकी terrace भी अच्छी दिखे और कभी शाम को आप जाएं तो भी आप वहाँ बोरिंग फील ना करें। और इसमें एक तरह की और आपको मैं साइड की एक balcony में दिखाऊंगा। ये इस तरह आपको ये प्लान करना है। ये जो आप का ग्लास देख रहे हैं ये अढ़ाई सौ से चिपका रखे हैं, पहले सेम मेजरमेंट के होल करके, और उसके बाद में ये अढ़ाई सौ से ही इसको चिपका रखे हैं। और इसका ये फाइनली लुक ये दिखेगा। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और हो सके तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।